Karnataka state के registration 13 दिसंबर 21 से स्टार्ट हो रहे हैं और इनकी लास्ट डेट 17 दिसंबर 21 रहेगी। registration fees डिपॉजिट करने की लास्ट डेट 18 दिसंबर 21 रहेगी। Karnataka state open state होने के कारण यहाँ की private medical college में सभी स्टेट के कैंडिडेट admission ले सकते हैं। तो कर्नाटका के registration आप ऑनलाइन कर सकते हैं। इसकी website K E A dot K R dot nic dot in है, या फिर आप C E T online dot Karnataka dot G O V dot in oblique K E A oblique U G NEET two zero two one पर क्लिक करके भी आप इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। इसका नोटिफिकेशन आ चुका है, अभी इसका ब्राउचर नहीं आया है, इंफॉर्मेशन बुलेटिन आया नहीं है। जल्द ही इंफॉर्मेशन बुलेटिन भी जारी हो जाएगा और registration के लिए इंस्ट्रक्शंस भी आ चुके हैं। तो जैसे ही आप इसकी वेबसाइट पर विजिट करेंगे, यहां पर आपको यूजी नीट 2021 का लिंक मिलेगा। इस लिंक पर आप विजिट करके फिर इसकी सारी इंफॉर्मेशन दे, देख सकते हैं। लास्ट में मैं इसका लिंक भी दे दूंगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इस वेबसाइट का लिंक दे दूंगा। तो सबसे पहले हम नोटिफिकेशन देख लेते हैं। तो जो जैसे नोटिफिकेशन में लिखा है इसमें कि जो इसकी स्टार्टिंग डेट है वो 13 दिसंबर 21 से लेके 17 दिसंबर 21 तक रहेगी। रात ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। 18 दिसंबर साढ़े पांच बजे तक इसकी आप fees डिपॉजिट कर सकते हैं। अब इसमें जो Karnataka state के कैंडिडेट हैं उनके लिए इंस्ट्रक्शंस ये दिए गए हैं कि जिन्होंने पहले registration कर रखा है, क्योंकि Karnataka state में सीईटी के पहले registration हो जाते हैं, जो Karnataka state के स्टूडेंट है अदर कोर्सेज में भी admission लेना चाहते हैं, तो उस समय अगर उन्होंने सीईटी का एग्जाम दिया है तो उस समय अगर registration कर रखा है तो उनको यहाँ पर नीट के रोल नंबर फिल करने हैं, उनकी डेट भी सेम ही है। जो नॉन कर्नाटका कैंडिडेट्स हैं उनके लिए इसमें कहा गया है कि आप registration करते समय आपको एक सिंगल पीडीएफ में टेंथ की मार्कशीट, नीट स्कोर कार्ड और ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी होगी। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए कहीं भी आपको जाने की आवश्यकता नहीं है, ये ऑनलाइन ही होगा। मैं आपको बता दूं कि 2020 से पहले ये ऑफलाइन हुआ करता था, केईए ऑफिस जाके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाने होते थे, लेकिन 20 और 21 में इस प्रकार की फैसिलिटी है कि आप इनको ऑनलाइन अपलोड करो, वेरिफिकेशन होने के बाद में आपको यूजर आईडी पासवर्ड मिल जाएंगे, उसके बाद में आप कॉलेज फिल करके आगे प्रोसीड कर सकते हैं counseling के लिए। तो इसमें अलग-अलग इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। Karnataka state के लिए अलग इंस्ट्रक्शंस हैं Karnataka state कैंडिडेट के लिए, और नॉन Karnataka state कैंडिडेट के लिए यही registration के इंस्ट्रक्शंस हैं जो मैंने आपको बता दिया। एक सिंगल पीडीएफ अपलोड करनी है, उसके बाद में registration fees डिपॉजिट करनी है और फॉर्म कंप्लीट करना है registration का।
इसमें आगे सेंट जॉन का इंफॉर्मेशन बुलेटिन भी दिया गया है। सेंट जॉन medical college में आउट स्टेट कैंडिडेट के लिए यानी कि ऑल इंडिया ओपन मेरिट के लिए टेन seat है, इसलिए इस कॉलेज की cutoff काफी ज्यादा हाई रहती है। यानी कि अगर हम cutoff की बात करें तो ये जो government की cutoff रहती है उससे भी 10 या 12 मार्क्स ज्यादा cutoff रहती है इस कॉलेज की। तो इसमें इसका पूरा इंफॉर्मेशन ब्राउचर दिया गया है सेंट जॉन का। इसमें seat मैट्रिक्स दे रखी है, टोटल 150 सीट्स हैं। इसमें all India general open quota merit की 10 सीट्स हैं इसमें। तो ये इसमें आप सीट्स देख सकते हैं। इसकी जो fees है वो six lakh eighty five thousand nine hundred thirty rupees है। अब हम बात करें बाकी कॉलेजेस की fees की, जो ये सेंट जॉन की fees है, बाकी कॉलेज की जो fees है वो जो पिछले ईयर की हम अगर 2020 की fees की बात करें तो nine lakh eighty thousand nine hundred fifty six rupees fees थी 24 कॉलेजेस की। इस साल के लिए fees अभी डिक्लेयर नहीं हुई है, तो जैसे ही इसकी fees डिक्लेयर हो जाएगी, यानी कि registration के दो चार दिन बाद डिक्लेयर होती है ये fees, तो जैसे ही डिक्लेयर हो जाएगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। वैसे जो इसकी संभावना है बाकी कॉलेजेस की fees की, वो 20% इंक्रीज होने की संभावना है, अभी यही पॉसिबिलिटी लग रही है। इसमें 24 कॉलेजेस इस fees की है, इसके अलावा चार कॉलेज हाई fees की है जिनकी 16 लाख से लेके 18 लाख 20 लाख तक भी ये fees जा सकती है। वो चार कॉलेज हाई fees की हैं। तो आप जब कॉलेज फिल करेंगे, चॉइस फिल करते समय इस बात का ध्यान रखना है कि आपने अगर हाई fees की कॉलेज आप के मार्क्स ठीक है, आप नहीं लेना चाहते हैं तो उससे अवॉइड करें। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि इसमें जो Karnataka state में है registration का प्रोसेस ये होता है कि आपको first round में registration करना है, second राउंड में registration ओपन नहीं होते हैं, mop up राउंड में फिर से registration ओपन होते हैं। तो इसमें आपको अगर registration करना है दोनों राउंड के लिए तो first round के टाइम में ही आपको registration करना होगा। और इसमें एलिजिबल रहने के लिए इसमें चार ऑप्शन दिए होते हैं, तो वो चार ऑप्शन को फॉलो करते हुए आप राउंड आगे के राउंड में एलिजिबल रह सकते हैं और साथ-साथ आप अपने स्टेट की counseling को भी साथ लेकर के चल सकते हैं। तो ये ऑप्शन को आपने कैसे मैनेज करना है, कौन से ऑप्शन को कब आपने फिल करना है, ये आपने ध्यान रख के counseling करनी है इसमें। अब हम बात करते हैं आगे इसकी वेबसाइट की। cutoff की बात बाद में कर लेते हैं, सबसे पहले मैं आपको इसकी वेबसाइट के बारे में बता देता हूं। तो जैसे ही हम C E T online dot Karnataka dot G O V dot in पर विजिट करेंगे या फिर K E A dot K A R dot nic dot in की वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अभी इसमें प्रॉब्लम कभी-कभी ये होती है कि इसमें जो कन्नाडा लैंग्वेज है उसमें भी कभी-कभी आपको ये इंटरफेस मिलता है। तो इसमें आप नीचे इसमें कॉन्टैक्ट से नीचे लैंग्वेज का ऑप्शन है, तो इस पे ड्रॉप डाउन पर क्लिक करके आप इंग्लिश सेलेक्ट कर दें तो ये आपका पोर्टल इंग्लिश में आ जाएगा। ये काफी स्टूडेंट को प्रॉब्लम होती है क्योंकि कन्नड़ कन्नड़ में लैंग्वेज में होता है तो वो समझ में आता नहीं है, तो इसमें प्रॉब्लम हो जाती है। तो इस प्रकार से आप इसकी वेबसाइट पर विजिट करके सारी इंफॉर्मेशन आपको इसी लिंक पर मिलेगी। अब बात करते हैं इसकी cutoff की, तो इसमें cutoff में इस बार भी 21 में फर्स्ट और second राउंड की cutoff हाई रहने वाली है। हाई रहने का कारण ये होता है कि इसमें जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है वो ऑफलाइन ही है, स्टूडेंट को जाना नहीं होता है और कोई किसी प्रकार की सिक्योरिटी डिपॉजिट भी नहीं है इस स्टेट में, इसलिए काफी सारे कैंडिडेट इसमें फॉर्म फिल कर देते हैं, जिनका स्टेट में होने वाला है वो भी फॉर्म फिल कर देते हैं और उसके बाद में चॉइस फिल करके second राउंड तक वो चॉइस फिल करते जाते हैं और फिर अपने स्टेट में seat ले लेते हैं या फिर seat छोड़ देते हैं। तो इस प्रकार से ये दोनों राउंड ऑनलाइन होने के कारण दोनों राउंड की cutoff काफी ज्यादा हाई रहती है। इस साल के लिए हम cutoff की बात करें तो 570 से अबव रह सकती है इन दोनों राउंड की, लेकिन mop up राउंड की cutoff काफी कम रहती है। ये फिजिकल राउंड होता है, स्टूडेंट को प्रेजेंट रह के ये वहां पर counseling करवानी होती है, fees की डीडी लेके जाना होता है, इस कारण इसकी cutoff mop up round की काफी डाउन जाती है। और mop up राउंड की cutoff की बात करें तो ये 530 वाले कैंडिडेट भी इसमें चांस ले सकते हैं, उनका भी सिलेक्शन हो सकता है। अगर आप इस स्टेट के बारे में ज्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो आप हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें प्रीवियस ईयर की cutoff वगैरह सारा दिया हुआ है, किस प्रकार से आपने राउंड में एलिजिबल रहना है, कौन कौन से ऑप्शन लेना है, तो वो उस प्रकार की पूरी डिटेल दी गई है। और आप अगर हमारी पेड counseling लेना चाहते हैं तो बुक डाउनलोड करने के बाद हमारी टीम आपसे संपर्क कर लेगी, तो आप हमारी पेड counseling भी ले सकते हैं। तो मिलते हैं नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।